नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा बैंक ऑफ महाराष्ट्र के बारे में, क्योंकि बहुत दिनों से इस कंपनी के ऊपर कमेंट्स आ रहा था कि इसके ऊपर एक वीडियो जरूर शेयर किया जाए। तो इस कंपनी के ऊपर बहुत पहले से मैं एंट्री लेकर रखा हूँ और किस लेवल में मेरा एंट्री है और किस तरीके से मैं इस कंपनी के ऊपर काम कर रहा हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले कुछ पॉइंट्स को जरूर आपको देखना चाहिए। देखिए, मैंने किस बेसिस में एंट्री लिया उसको देखने के लिए कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। देखिए, मैं दिसंबर क्वार्टर का जो रिजल्ट आया था पिछले सालों में, तो मतलब पिछले क्वार्टर्स में, उसका डेटा देखकर ही मैंने काम किया था, क्योंकि रेवेन्यूज बहुत शानदार आया था और इंटरेस्ट और एक्सपेंस को मिटाने के बाद कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो आप देख सकते हैं 777 करोड़ से 1000 करोड़ तक कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिला। मतलब एक बेस्ट तरीके से कंपनी का नेट प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे ग्रोथ होता देखने को मिले है। अभी नेट प्रॉफिट बहुत शानदार हुआ, उसके बेसिस में कंपनी का जो रिजल्ट है वो आप यहाँ पे भी देखेंगे तो कंपनी का जो रेवेन्यूज है वो इस बार भी कंपनी के रेवेन्यूज देखिए बहुत शानदार तरीके से ग्रोथ हुआ। अभी नेट प्रॉफिट जो है इस बार भी 841 करोड़ से 1200 करोड़ तक गया। तो इस कंपनी के ऊपर इसीलिए मैं ट्रस्ट, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रस्ट मुझे बिल्ड हुआ है, क्योंकि सिर्फ कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ हुआ इसके लिए नहीं, कंपनी एनपीए को बहुत हद तक कम किया। एक टाइम कंपनी के एनपीए करीबन 2.5% के आसपास देखने को मिल रहा था, आज वो सिर्फ 0.20% के आसपास देखने को मिला। तो किस लेवल से किस लेवल तक आए, कंपनी का जर्नी कहाँ से कहाँ तक हुआ, तो सोचिए एक बार। इस तरीके से अगर पीएसयू बैंक काम करते रहे ना, तो जिस तरीके से घोटाला पीएसयू बैंक के ऊपर देखने को मिलता है, और जैसे पीएनबी के ऊपर, एसबीआई के ऊपर और भी बहुत सारे पीएसयू बैंक के ऊपर जो घोटाला हुआ है, तो नीरव मोदी का केस है, साथ ही साथ विजय माल्या का केस है, इस तरीके से बहुत सारे घोटाला सिर्फ के सिर्फ पीएसयू बैंक के ऊपर ही हुआ है। तो प्राइवेट बैंक के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा घोटाला क्यों नहीं होता? क्योंकि वो बहुत मतलब शातिर है, वो सारी चीज़ों को नोटिस को पढ़ के प्रॉपर्टीज़ को गिरवी रखकर ही वो लोन देते हैं। मगर पीएसयू बैंक में ऐसे होता नहीं है। मैनेजमेंट के साथ जो इसका मैनेजर होते हैं, जो डिपार्टमेंट का हेड होता है, उसके साथ बातचीत करके वो लोन ले ही लेते हैं और जिसका एक बहुत बड़ा झटका बैंक को मिल जाता है। तो बेसिकली गवर्नमेंट बैंक अगर अच्छे काम करे तो उस देश का ग्रोथ होना बहुत ज़्यादा बूस्ट आपको देखने को मिलेगा। तो जो लोग सोच रहे हैं कि प्राइवेट बैंक भाग नहीं रहा है और पीएसयू बैंक भाग रहा है, तो उसके पीछे यही रीज़न है कि पीएसयू बैंक जिस तरीके से पहले काम कर रहे थे उससे कई गुना ज़्यादा उसको रिकवरी की है, और जिसके चलते मैं इस कंपनी के ऊपर पॉजिटिवली जरूर देखता हूँ। और एक चीज़ को नोटिस करना, कंपनी के ऊपर जो रिजर्व है वो तो बढ़ता हुआ देखने को मिला है और कर्जा वो लगातार बढ़ते चले गए। इस बार कंपनी हाईएस्ट कर्जा लिया करीबन 2,44,000 करोड़ के आसपास। तो जो कंपनी इतने शानदार तरीके से कर्जा लिया, उस कर्जे को मेंटेन करके वो प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है, ये सबसे ज़्यादा पॉजिटिव थिंकिंग है किसी भी कंपनी के लिए। क्योंकि देखिए रिजल्ट आना का मतलब रिजल्ट ही कुछ किसी कंपनी के लिए सब कुछ नहीं होता, उसके लिए अंदर की कंपनी के कुछ डेटा भी देखना पड़ेगा। तो शायद इसीलिए मुझे लगता है कि इंस्टीट्यूशन अभी इस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट करना शुरू किया है। जैसे म्यूचुअल फंड के पास सिर्फ 0.515% के आसपास होल्डिंग था, आज बढ़ के वो 0.53% के आसपास होल्डिंग हुआ। और एफएस के पास 0.16% का होल्डिंग था, वो बढ़ के 1% के आसपास हो चुके हैं। तो बेसिकली कंपनी का जो इन्वेस्टमेंट का पावर है अभी तक इंस्टीट्यूशन के पास नहीं है। इसके पीछे और एक रीज़न है क्योंकि प्रोमोटर ने ही 86% होल्डिंग रखे हैं, जो सेबी के रूल्स के खिलाफ है। क्योंकि सेबी हमेशा बता के आया है कि 75% से ज़्यादा किसी भी प्रोमोटर के पास होल्डिंग नहीं होना चाहिए। इसका मतलब आज नहीं तो कल इसको OFS के माध्यम से माल को बेचना पड़ेगा। तो बेसिकली कंपनी के टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो जब मैंने टेल लिया उस टाइम था अराउंड 50 मतलब मैं जब टेल लिया अराउंड प्राइस 52 के 53 के आसपास था, तो इस जगह पे मैंने टेल लिया। और टेल लेने के पीछे रीज़न भी है क्योंकि कंपनी आज का जर्नी नहीं है, 2017 से लेकर तो 2017-16 से लेकर जो पैटर्न्स यहाँ पे, सॉरी 2015 से लेकर जो पैटर्न्स यहाँ पे कंपनी क्रिएट किए, तो बिग एक हेड बना, उसके बाद सॉरी बिग एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल बना। आपको इसको आप head cum shoulder cum head भी बोल सकते हैं। तो कोई भी पैटर्न्स आप जान लीजिए, उसके पहले आप एक चीज़ को नोटिस करना, कंपनी के जो लाइफ टाइम हाई है, ये जो लाइफ टाइम कंपनी के जो हाई है उस हाई लेवल को कंपनी ब्रेक करने का कोशिश करेंगे। अगर लाइफ टाइम हाई को मैं मार्किंग करूँ तो वो कहाँ पे है, वो अराउंड आप बोल सकते हैं कुछ इस तरीके से लेवल में है 96 के आसपास। तो 96 के आसपास कंपनी का लाइफ टाइम हाई है और उसी लाइफ टाइम हाई के नीचे कंपनी का टारगेट बना है। इसका मतलब हायर पॉसिबिलिटी है इस टारगेट को वो अचीव करने का कोशिश करेंगे। अभी देखिए टारगेट अगर मुझे एक साल में मिले तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक साल में जो टारगेट यहाँ पे निकल कर आ रहा है करीबन 85%, मुझे लगता है कि एक साल छोड़ दीजिए, अगर 2 साल में भी मिले तो भी मेरे लिए बेस्ट रहेगा। तो बाकी आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है ट्रेंट लिमिटेड। देखिए ट्रेंट के ऊपर लास्ट टू वीक्स में 2 कमेंट्स आया है जिसके ऊपर मुझे पूछा गया कि ट्रेंड्स के ऊपर आपके क्या सर व्यू है, जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि ट्रेंड्स आज लाइफ टाइम हाई के ऊपर है, तो आप किस तरीके से इस कंपनी के ऊपर अभी काम कर रहे हैं। देखिए बेसिकली फिलहाल के लिए मेरा कोई देखा जाए तो ओपिनियन के बेसिस में मेरा जो ट्रेड अभी है वो ट्रेड थोड़ा सा रिक्सी ट्रेड है, क्योंकि रिक्सी ट्रेड में इसीलिए बोलता हूँ क्योंकि इस तरीके से जब भी मैं कोई रेंज के बेसिस में ट्रेड लेता हूँ हमेशा 1:3 रेशियो का टारगेट लेकर चलता हूँ। मतलब 1% का टारगेट, सॉरी 1% का स्टॉप लॉस और 3% का टारगेट लेकर चलता हूँ। देखिए मैंने आपको मार्किंग भी करके दिया मैंने किस तरीके से ट्रेड लिया। जब इस रेंज को ब्रेकआउट किया मैं इंतजार किया कि कभी रिटेस्ट करेगा तब एंट्री लूंगा, तो रिटेस्ट किया, उसके बाद एंट्री बना इस हाई के ऊपर। अभी देखिए धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा है। देखिए टाइम लगेगा क्योंकि इलेक्शन का माहौल है, इलेक्शन के टाइम में हमेशा मार्केट सोच में पड़ जाते हैं कि वो उसको ऊपर जाना है कि नीचे आना है। तो मार्केट में तब ग्रोथ देखने को मिलेगा अगर गवर्नमेंट फिर से वापस आए। तो मुझे लगता है ये सारे कंपनीज के ऊपर एक बूस्ट मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट पहले से ही अनाउंसमेंट कर चुके हैं कि कौन कौन सेक्टर के ऊपर वो ज़्यादा से ज़्यादा फोकस रखेंगे। तो उनमें से रिटेल इंडस्ट्रीज भी बहुत तेज़ी से बूस्ट होने वाला है, क्योंकि इंडिया में पर कैपिटल इनकम बढ़ रहा है और इंडिया वर्ल्ड के सबसे हाईएस्ट पॉपुलेशन कंट्री बन चुके हैं, जहाँ पे प्रोडक्ट का जो डिमांड है, खाने पीने का चीज़, पहनने का जो चीज़ है, उसका जो डिमांड है वो लगातार बढ़ते चले जा रहा है। अगर इस कंपनी के ऊपर मैं ट्रेड किस बेसिस में लिया, ये अगर आपका क्वेश्चन है तो मैं आपको बता दूं, कंपनी का जो रिजल्ट है वो मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग देखने को मिला, क्योंकि पिछले क्वार्टर की तुलना से कंपनी का सेल्स तो कम हुआ, मगर ईयर ऑफ ईयर बेसिस में कंपनी का सेल्स बहुत ज़्यादा है। एक्सपेंस को मिटाने के बाद 45 करोड़ का टोटल नेट प्रॉफिट था, वो आज बढ़ के 700 करोड़ हो चुके हैं। मतलब कंपनी का प्रॉफिट ऑलमोस्ट डबल हो चुके हैं पिछले क्वार्टर की तुलना से, और पिछले सालों की तुलना से तो कई गुना ज़्यादा बढ़ चुके हैं। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सेल्स कम होने के बाद भी प्रॉफिट क्यों ज़्यादा हुआ? क्योंकि कंपनी का आदर्श इनकम इस बार ज़्यादा मिला है। तो देखिए, आदर्श इनकम ऑब्वियसली एक इंपॉर्टेंस पॉइंट है, क्योंकि कंपनी मान के चलिए मेरा खुद का बिजनेस है और उसके साथ साथ मैं मेरा खुद का दोस्त के बिजनेस के ऊपर भी निवेश करके रखा हूँ। उसका बिजनेस का मैं 50% पार्टनरशिप में हूँ, तो उसका बिजनेस में अगर प्रॉफिट होगा तो मुझे भी 50% तो पैसा मिलेगा ना। अगर मान के चलिए मैंने इस मेरे दोस्त के बिजनेस के ऊपर 5 लाख रुपया निवेश किया और अगर उसको मान के चलिए इस बार टोटल 1 लाख का प्रॉफिट हुआ, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो 50% तो मुझे देना पड़ेगा, क्योंकि 50% का मार्केट शेयर मैं लेकर रखा हूँ, तो 50,000 रुपया मुझे मिलेगा। तो यही हो जाएगा मेरा आदर्श इनकम। तो बेसिकली आदर्श इनकम में कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ, जिसके चलते कंपनी को अच्छा खासा बूस्ट देखने को मिला और इसीलिए मैं इस कंपनी को कंटिन्यू कर रहा हूँ। बाकी आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। और एक हिडन पॉइंट मैं आपके साथ इस कंपनी के ऊपर शेयर करूंगा, जो हिडन पॉइंट आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के हिसाब से बात करूँ, आप देख सकते हैं म्यूचुअल फंड ने जो माल बेचना स्टार्ट किए थे जनवरी और फरवरी माह में, उसके बाद धीरे धीरे करके फिर से क्वांटिटी एडिंग करना स्टार्ट कर चुके हैं। जैसे मार्च में, अप्रैल में अच्छा खासा बाइंग करना स्टार्ट कर चुके हैं। तो मुझे लगता है एक अच्छा खासा बूस्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है Punjab national bank. Basically PNB के ऊपर बहुत पहले से ही मेरा एक ट्रेड यहाँ पे मैं लेकर कंटिन्यू कर रहा हूँ। बहुत पहले से मैं इस कंपनी के ऊपर काम कर रहा हूँ। वो किस तरीके से काम है मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले मैंने क्यों ट्रेड लिया वो दिखाना चाहूँगा। देखिए, मैं हमेशा किसी कंपनी के ऊपर ट्रेड लेने से पहले कुछ पॉइंट्स को जरूर रिसर्च करता हूँ। पहले मेरा रिसर्च जो होता है वो है कंपनी का फाइनेंशियल डेटा। देखिए, इस बार भी कंपनी का फाइनेंशियल डेटा आ चुके हैं, 24,000 से 28,000 करोड़ बना, ऑलमोस्ट 4,000 करोड़ का ज़्यादा सेल्स यहाँ पे हुआ, मतलब रेवेन्यू अच्छा खासा जनरेट हुआ। एक्सपेंस इंटरेस्ट को मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट 1800 से 330 करोड़ बना, मतलब कंपनी डबल प्रॉफिट किया है। तो डबल इस बार प्रॉफिट किया। और मज़ेदार बात यह है कि कंपनी की जो एनपीए है बहुत हद तक कम हुआ है। किन पे कितना एनपीए कम हुआ है चलो मैं एक बार आपको दिखा भी देता हूँ और भी आपको आसान होगा सारी चीज़ों को जानने में। अभी ध्यान से देखना, कंपनी की जो प्रोविज़न है जो बहुत इंपॉर्टेंस है, जितना प्रोविज़न कम रहेगा उतना ही कंपनी को बूस्ट मिलेगा। तो पिछले बार कितना था, करीबन 3,83,000, और पिछले क्वार्टर्स में था 2,73,000। अभी इस बार कितना बना, इस बार जो बना है आप देख सकते हैं कितना बना है 1,58,000। मतलब किस हद तक कंपनी खुद को रिप्रेजेंट किया आप यहाँ पे देख सकते हैं। किस लेवल में खुद को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया, खुद का बिजनेस को यहाँ पे स्टेबल किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके साथ साथ और एक डेटा भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा, कंपनी का जो एनपीए है वो भी देखना बहुत इंपॉर्टेंस है। अगर एनपीए का परसेंटेज वाइज देखा जाए तो जो एनपीए पिछले सालों में था कितना था 2.72% के आसपास, और पिछले क्वार्टर में कितना था 0.96 के आसपास, वो घट के आज हो चुके हैं 0.73 के आसपास। मतलब इस लेवल तक कंपनी खुद को रिप्रेजेंट किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मुझे लगता है जो कंपनी के ऊपर सबसे ज़्यादा घोटाला केस देखने को मिला, जो उस कंपनी के ऊपर लोगों के मन में एक डाउट था कि इस कंपनी कभी भी खड़ा नहीं हो पाएंगे, आज वो कंपनी अच्छा खासा काम कर रहा है। और उसी बेसिस में मैं इस कंपनी के ऊपर एक कंटिन्यूसली जर्नी को कंटिन्यू कर रहा हूँ, क्योंकि एक कप विद हैंड पैटर्न यहाँ पे बना है और उसके बाद जब ब्रेकआउट हुआ तो मैंने एंट्री लिया और मैंने आपको बार बार बोला ये लेवल कंपनी के लिए स्ट्रांगली लेवल है। इस लेवल को ब्रेक तो कर रहा है मगर कंफर्म नहीं कर रहा है, तो इसलिए वो बार बार क्रैश हो रहा है। तो इस लेवल को जब ब्रेक करे, कंफर्म करे, तब एक बड़ा जर्नी में जरूर देखूंगा। 170 तक मेरा टारगेट रहेगा, क्योंकि इसका लाइफ टाइम हाई है 195 के आसपास। तो मुझे लगता है उस लाइफ टाइम हाई से नीचे टारगेट बना है तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा होगा उस टारगेट को अचीव करने में। बाकी आपके क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। और हाँ, ये सारे पॉइंट जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ एज ए एजुकेशन पर्पस में है, मेरे तरफ से किसी भी कंपनी के ऊपर बाई सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर किसी भी कंपनी के ऊपर बाई सेल करना है तो एक बार स्टडी करके रिसर्च करके जरूर करिएगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, आप उसका नाम देखेंगे तो उसका नाम है बालाक्सी फार्मास्यूटिकल्स कंपनी। तो बेसिकली 700 करोड़ का कंपनी है, छोटा सा कंपनी है। तो कंपनी के एक धमाका परफॉर्मेंस होने के बाद कंपनी के ऊपर एक गुड अपडेट आया, वो है कंपनी का SPLIT का। कंपनी 30 ऑफ मई कंपनी एक के बदले 5 शेयर देने वाला है, क्योंकि कंपनी का फेस वैल्यू 10 रुपया था, अभी 2 रुपया बनने जा रहा है। तो प्लीज़ इस कंपनी के ऊपर रिसर्च करना, उसके बाद काम करना। तो जो लोग सोच रहे हैं कि SPLIT और बोनस के चक्कर में मैं बाई कर लूँगा और मुझे एक्स्ट्रा शेयर मिल जाएगा, उसके लिए बता दूँ प्राइस भी एडजस्ट हो जाएगा जितना शेयर एंड बोनस आपको मिलेगा। तो उसको सामने रखते हुए देखते हुए आप काम करना। और सारे इन्फॉर्मेशन मैं आपको एज एजुकेशन पर्पज़ में दिया हूँ। मैं जिस कंपनी के ऊपर खुद ट्रेड लिया हूँ वो मैं आपके साथ शेयर किया हूँ। मेरे रिस्क मैनेजमेंट अलग है, प्लीज़ आप रिस्क मत लीजिए, आप आपके एडवाइज़र के साथ बातचीत करके काम करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।